हलो फ्रेंड्स तो आज की वीडियो में आप सभी को Google AdWord में कैसे एकांट आप किरियट कर सकते हैं दोस्तो अश्टेप बाश्टेप जानने के लिए इस वीडियो को आप एंड तक बाज करें दोस्तो यदि आप YouTube वीडियो को Google AdWord की थूप परमोट करना चाहते हैं तो दोस् उसके लिए दोस्तो आज specific वीडियो है इस वीडियो को आप एंड तक देखें नेक्स्ट वीडियो दोस्तो रहेगा कि कैसे आप एड्स रन कर सकते हैं step by step process ठीक है तो इस वीडियो को आप complete देखें और दोस्तो अभी तक चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो किसी भी तरह से कोईर के लिए आप comment section में भी comment हमें कर सकते हैं तो लेट गिटा स्टार्ट इस वीडियो आप फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्या करना होगा यदि आप mobile phone से कर रहे हो तो mobile phone में chrome browser open कर लेना है और उपर में एक side में icon दिख रहा होगा 3. तो उस पे click करने बाद आपको desktop मोड कर लेना है उसके बाद फिर या PC में कर रहे हो तो chrome browser open करने बाद यहां पर आपको tag करना है Google Ads जैसा कि मैं यहां पर आप सभी को दिखा रहा हूँ Google Ads जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहां पर काफी सारे options आप सभी को देखने को मिल जाएंगे तो प दोस्तों यहां पर process यह है कि जब आपको Google AdWords में account open हो जाएगा और जब आप यहां पर add run करवाते हो तो उसके लिए दोस्तों 20,000 रुपए का आपको deposit करना पड़ेगा 20,000 रुपए यहां पर आपको पहले number जमा करना होगा और यहां पर ads run करवाना होगा उसके बाद यहा process है तो अब भी हम यहां पर दोस्तों क्या करते हैं account बनाना हम जान रहे हैं just get a starter वाले option के उपर आपको click करना है और friends अच्छा होगा कि आप इसके लिए एक नया email ही बना ले ठीक है नया Gmail आप create कर सकते हैं तो just अभी हम यहां पर click कर रहे हैं तो friends यहां पर आपका current में जो Gmail दिख रहा होगा उपर में आप से विको profile दिख रहा है तो current में दिख रहा है इसके उपर just click करने के बाद आपका जो new Gmail होगा उसको यहां पर select आप से विको कर लेना होगा अब हमने friends देख सकते हैं वो Gmail को select कर लिए जिसमें मैं account बनाना चाह यहां वे फ्रेंट्स यूर बिजनेस नेम में आप कुछ भी डाल सकते हैं अपना नेम भी डाल सकते हो मैं यहाँ पर अपनों दोस्तों नेम ही एंटर कर लेता हूं और उसके बाद यहाँ पर नेश्ट वाले ओप्शन के उपर किलिग करना होगा अब यहाँ पर फ्रेंट्स से पुछा जा रहा है वेफसाइट दोस्तों वेफसाइट का लिंक आपको यहाँ पर एंटर करना है यदि दोस्तों आपका वेफसाइट नहीं तो आपको चिंदा नहीं करना है आपको क्या करना होगा आपके चैनल को ओपेंड करना है चैनल में ज यहाँ पर आपको next करना है आप friends, यहाँ पर आपका channel सो हो जाएगा, उसके बाद फिर आपको कुछ नहीं करना है, just यहाँ पर आपको next करते जाना है फिर से और उसके बाद friends, देख सकते हैं, get free वाला कुछ option दिग रहा होगा, friends, यहाँ पर देख सकते हैं आपको क्या करना होगा नीचे में जाना है और यहाँ पर get more views and engagement on YouTube वाले option के पर आपको select करने के बाद यहाँ पर next करना है आप फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्या करना है नीचे में आपको एक option show हो रहा होगा देख सकते हैं यहाँ पर switch to export mode इसके उपर just click करने बाद फिर यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं तो export mode वाले option के उपर आपको click करना है और just थोड़ा सब वेट करना है और नीचे में देख सकते हैं create an account without a campaign दोस्तों अभी सिर्पे account बना रहे हैं just इसके उपर आपको click करना होगा नीचे जो without campaign हो लगा ठीक है और उसके बाद फिर billing वगेर यहाँ पर 100 होगा तो आपको दिख रहा होगा continue to your account यहाँ पर आप दोस्तों click कर सकते continue to your account इसके उपर just आपको click करना है और देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से loading हो रहा है आप friends यहाँ पर देख सकते हैं explore वाले option के उपर जैसे आप किली करते हैं कुछ इस तरह से interface खुल जाएगा और दोस्तों आपने अभी तक जो desktop mode नहीं open किया होगा अगर आप mobile से phone से कर रहे हो तो just अभी कर लेना है तो कुछ इस तरह से आपका भी दिखेगा जिस तरह से मेरा यहाँ पर PCM दिख रहा है उसी तरह से आपका भी दिखना सो हो जाएगा ठीक है तो friends यहाँ पर fund कैसे add करना है उसके लिए just आपको क्या करना होगा यहाँ पर देख सकते एक option दिख रहा होगा tools and setting वाले इसके उपर just किली करना हो और यहाँ पर billing में summary वाले option के उपर और यहाँ भी काफी सारे options आप सभी को देखने को मिलता है payment setup में जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इंडिया यहाँ पर selected है और यहाँ पर दोस्तों आपका individual नहीं होगा organization होगा तो just आपको यहाँ पर क्या करना है individual सेलेट कर लेना है उपर में और नीचे में जाएंगे तो यहाँ पर आपको ptm मिल जाएगा options काफी सारे यहाँ पर मिल जाएंगे आपको select कर लेना अगर आप चाहो तो ठीक है और उसके बाद पर यहाँ पर कितना fund add करना चाहते हैं और just यहाँ पर दोस्तों किलिक करके यहाँ पर आपको submit कर देना है just आपको यहाँ से क्या करना है यहाँ पर यह method पढ़ भी सकते हूं तो इस तरह फ्रेंट से यहाँ पर विडोग साथ thank for watching this video